हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Neelam Garg और मेरे किचन में आप सभी का स्वागत है।
आज मैं आपके साथ मज़ेदार से aloo cheese cutlet की रेसिपी शेयर करूँगी, जिसको आप बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं या फिर इसे आप किसी भी गेट टुगेदर पार्टी के लिए बना सकते हैं। ये Snacks बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है बनाना, इसको बहुत ही ज़्यादा ईजी है। सिर्फ इसको मैंने आलू और beetroot से बनाकर तैयार किया है। तो इसको बनाने के लिए चार से पाँच मैंने बॉयल आलू लिए हुए हैं, जिसको मैंने ठंडा करके कद्दूकस कर लिया है। तो इसको एक बड़े से बाउल में आलू को डाल देंगे। वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून नमक इसमें ऐड करेंगे, वन टीस्पून चाट मसाला इसमें ऐड किया है, थोड़ा सा कटा हुआ हरी मिर्च, थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया इसमें ऐड कर देंगे। टू टेबल स्पून मैंने इसमें अरारोट ऐड किया है, टू टेबल स्पून इसमें ब्रेड क्रम्स ऐड किया है, एक मीडियम साइज़ का मैंने इसमें चुकंदर ऐड किया है जिसको मैंने कद्दूकस कर लिया है। beetroot से बने हुए ये कटलेट बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और काफ़ी ज़्यादा हेल्दी भी हो जाते हैं। तो सभी चीज़ों को एक बार मिक्स कर लेंगे। अगर आप इसमें beetroot ऐड नहीं करना चाहते तो आप इसको ऐसे सिर्फ आलू से भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो सभी चीज़ों के बाद मिक्स कर लेंगे। आप इसमें अपनी पसंद की और कोई भी वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं। सभी चीज़ों को मिक्स कर लिया है तो हाथों को मैंने अच्छे से क्लीन किया हुआ है। उसके बाद इस सभी चीज़ों को एक बार मिक्स कर लेंगे और इसको स्मूथ डो की तरह तैयार कर लेंगे। तो इसको थोड़ा सा हाथों से मैश कर लेंगे। आलू को मैंने एक से डेढ़ मिनट के लिए इसी तरीके से अच्छे से मैश कर लिया है, जिससे ये अच्छे से स्मूथ हो जाए। तो ये हाथों पे काफ़ी ज़्यादा चिपक रहा है, तो थोड़ा सा हम हाथों पर ऑयल लेंगे और इसको फिर से नीट कर लेंगे। आलू और beetroot का मिक्सचर बहुत ही अच्छे से स्मूथ डो की तरह तैयार हो चुका है। तो इसके हम छोटे-छोटे बॉल बनाएंगे और फिर इसको हम फ्लैट कटलेट की शेप में तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा मोज़रेला चीज़ इसमें स्टफ्ड करेंगे, क्योंकि मैं इसको बच्चों के लिए बना रही हूँ तो मैंने इसमें चीज़ ऐड किया है, जिससे बच्चों को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। इसीलिए मैंने इसमें beetroot भी ऐड किया है। बच्चे सब्जियाँ खाना पसंद नहीं करते और beetroot काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होती है। तो आप इस तरीके से beetroot के कटलेट बच्चों को बना कर दे सकते हैं। तो थोड़ा थोड़ा सा इसमें मोज़रेला चीज़ ऐड करेंगे और इसको हम कवर कर देंगे और फिर से इसको गोल करते हुए ना इसको फ्लैट करेंगे, एक कटलेट की शेप में तैयार करेंगे। आप इसे अपनी पसंद से किसी भी शेप में बना सकते हैं।
और कलर भी आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है, बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएँगे। तो एक काजू को इसके ऊपर लगा देंगे इस तरीके से, जिससे ये देखने में और भी ज़्यादा सुंदर लगेंगे और खाने में तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो ब्रेड क्रम्स इसके ऊपर कोट कर लेंगे। आप फ्रेश ब्रेड को मिक्सी के जार में डालकर पीस सकते हैं। इस तरीके से आप इसको ब्रेड क्रम्स बनाकर इसके ऊपर कोट कर सकते हैं, जिससे ये काफ़ी ज़्यादा क्रंची बनकर तैयार होंगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो सभी को हम सेम तरीके से कटलेट को तैयार कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा चीज़ इनके ऊपर स्टफ्ड करेंगे और इससे काजू से इसको गार्निश करेंगे और इसको ब्रेड क्रम्स में कोट कर लेंगे। सभी को सेम तरीके से कटलेट को हम पहले तैयार कर लेंगे और इसको फ्रिज में आधा घंटे के लिए हम छोड़ देंगे। आप चाहे तो इनको डायरेक्ट भी इस तरीके से बना सकते हैं या फिर इनको आप इस तरीके से पहले से बनाकर फ्रीज़र में स्टोर कर सकते हैं। जब भी आपको बनाना हो दो से तीन दिन में आप इनको बनाकर खा सकते हैं। तो सभी को मैंने आधा घंटे के लिए फ्रीज़र में रख दिया है और एक पैन ले लेंगे और उसमें मैंने थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल ऐड किया है। तो मैं इनको सैलो फ्राई करूँगी। आप चाहें तो इनको डीप फ्राई भी कर सकते हैं या फिर आप इनको थोड़ा थोड़ा ऑयल डालकर तवे पर भी इनको सेक सकते हैं। तो ऑयल को अच्छे से तेज़ गरम कर लिया है और इनको हम अलटते पलटते हुए इन पर हल्का गोल्डन कलर आ जाएगा ना और ये बाहर से क्रंची हो जाएँगे और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट, तब तक इनको आपको फ्राई करना है। और देख ही सकते हैं आप इसको, मैंने एक को पलटा है, इस पर कलर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है और देखने में ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। और beetroot के बने हुए कटलेट काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट करते हैं और बच्चों को तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं। कलर आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है और खाने में भी उतना ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। सिर्फ मैंने इसको आलू से बनाकर तैयार किया है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो एक साइड से ये छोटे वाला जो मैंने डाला था उसका देख सकते हैं कितना ज़्यादा बढ़िया कलर आया। तो इनको पल एक साइड से हो चुके हैं तो इनको पलट देंगे। तो दोनों साइड से जब तक इन पे गोल्डन कलर ना आ जाए तब तक इनको हम फ्राई कर लेंगे। फ्लेम को मीडियम हाई किया हुआ है और इनको अलटते पलटते हुए हम सैलो फ्राई कर लेंगे। तो सभी कटलेट पे बहुत ही बढ़िया सा कलर आ चुका है और बहुत ही ज़्यादा क्रंची ये बनकर तैयार हुए हैं। तो एक एक करके हम इन सभी को निकाल लेंगे।
तो बहुत ही बढ़िया चटपटे से मज़ेदार ये cheese cutlet बनकर हमारे तैयार हुए हैं। तो इनकी प्लेटिंग कर लेंगे और गर्मा गर्म ही आप इसे सर्व करें। आप इसे चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं या फिर धनिया पुदीने की तीखी चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो मैंने इसको धनिया पुदीने की तीखी चटनी और सॉस के साथ सर्व किया है। इमली की खट्टी मीठी चटनी के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। अगर आप इन दोनों चटनी की रेसिपी देखना चाहते हैं तो उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूँगी। इसको भी आप इसके साथ बना सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और कटलेट तो देख ही सकते हैं कितने ज़्यादा बढ़िया ये बनकर तैयार हुए हैं और देख सकते हैं कितने ज़्यादा चीज़ी बने हुए हैं। तो बच्चों से लेकर बड़ों को सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो I hope आज की ये कटलेट की वीडियो आप सभी को पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरी रेसिपी से जुड़ा कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Thank you.